Season two episode one start होता है। हमें सॉल का फ्यूचर दिखता है, जैसे हमें सीज़न वन में दिखाया गया था कि वो एक बेकरी में काम कर रहा है, वही वो काम कर रहा होता है। हमारा पूरा सीज़न वन ख़त्म हो चुका है, फिर भी हमें इसका फ्यूचर पता नहीं चला है। हमें दिखता है कि सॉल जो कचरा होता है वो डालने जा रहा होता है। वो जब उस रूम में जाता है, कचरा डालते डालते उसका जो डोर होता है वो क्लोज हो जाता है। वहाँ और एक डोर होता है जो इमरजेंसी एग्जिट होती है। उस डोर पर लिखा होता है कि अगर आपने इस एग्जिट से डोर ओपन किया तो पुलिस को खबर चली जाएगी। सॉल पुलिस से ही भाग रहा है, इसलिए वो उस डोर को ओपन नहीं करता। वो वेट करता है कि और कोई आए। जब एक जैनिटर वहाँ आता है तब वो वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हम फिर से सीरीज़ के प्रेजेंट में आ जाते हैं। प्रीवियस सीजन के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि सॉल को अब नया जॉब मिलने वाला होता है। वो कोर्ट रूम में जाता है और फिर से वापस चला आता है। अब इस सीन में हमें दिखाया गया है कि वो कोर्ट रूम में जा रहा होता है। वो जो नए फर्म होती है जहाँ उसे जॉब मिलने वाला होता है, उसके बॉस से वो मिलता है। उसके बॉस से वो बोलता है कि मैं बहुत ही खुश हूँ कि आप मुझसे काम करना चाहते हो। फिर वो किम को पास बुलाता है और उसे कोने में लेके जाता है। उसे पूछता है कि अगर मैंने ये जॉब लिया तो हमारा जो फ्यूचर है ये कुछ अफेक्ट करने वाला है या नहीं, यानी कि उनके रिलेशनशिप के बारे में वो पूछ रहा होता है। किम उसे बोलती है कि हमारा रिलेशनशिप का और इसका कुछ भी संबंध नहीं है। फिर सॉल उसका जो नए बॉस होने वाला होता है उसके पास जाता है और बोलता है कि मैं अपॉर्चुनिटी के लिए बहुत थैंकफुल हूँ, पर मैं आपके साथ काम नहीं करना चाहता। सॉल फिर वहाँ से कार निकालता है और माइक के पास जाकर बोलता है कि हमारे पास 1.6 मिलियन डॉलर्स थे, हम अगर चाहते तो ईच 800 के ले सकते थे और अच्छे से लाइफ जी सकते थे। मैं गधा था जो मैंने सोचा कि मुझे राइट थिंग करनी चाहिए और मैंने वो पैसे वापस कर दिए। वो उसे बोलता है कि अब मैं फ्यूचर में ये फिर से गलती नहीं करने वाला। फिर वो नेल सैलून में आता है, उसे जो कुकुम्बर वाटर है वो पीना होता है, पर वहाँ की जो ओनर होती है वो बोलती है कि सिर्फ कस्टमर्स के लिए मैं एक कुकुम्बर वाटर देती हूँ। सॉल फिर ग्लास रख देता है और कुत्ते जैसा मुंह से पानी पीता है। वो अब किसी भी चीज़ के लिए केयर नहीं करता। उसके वो ऑफिस के बाहर लिखा हुआ होता है जेम्स एम मैकिल एक्सक्वायर, यानी कि उसके ऑफिस का वो नाम होता है। वो वो पेपर वहाँ से निकाल लेता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि माइक फिर से उसी जॉब पर होता है, यानी कि पिल्स देने वो जाने वाला होता है और वो पैसे वो लेने वाले होते हैं। उसका जो एम्प्लॉयर होता है वो वहाँ आता है। उसके पास बहुत बड़ी गाड़ी होती है। माइक उससे पूछता है कि ये गाड़ी है तुम्हारी? उसका एम्प्लॉयर बोलता है कि आओ चलो हम चलते हैं जॉब के लिए। माइक बोलता है कि ये जो बिज़नेस है इसमें इतनी ज़्यादा अटेंशन नहीं चलती, मैं इस गाड़ी में नहीं आने वाला, तुम्हें अगर ये बिज़नेस करना है तो तुम मेरी गाड़ी में आओ। उसका एम्प्लॉयर उसे बोलता है कि मैं इसी गाड़ी में जाने वाला हूँ, मुझे ये गाड़ी अच्छी लगती है, अगर तुम्हें नहीं आना तो तुम मत आओ, वैसे भी तुम वही सिर्फ खड़े रहते हो, तुम कुछ करते भी नहीं। माइक उसके साथ फिर नहीं जाता, वो अकेला ही जाता है। नाचो फिर वहाँ आता है, वो एक्सचेंज करते हैं पैसे वगैरह। फिर नाचो उसे बोलता है कि तुम्हारी कार बहुत ही अच्छी है। वो एक्साइटेड हो जाता है और उसे बोलता है कि तुम अंदर जाकर देख सकते हो। नाचो फिर अंदर बैठता है।
Mike का एम्प्लॉयर पीछे पैसे गिनने के लिए चला जाता है। नाचो फिर उसका जो ग्लोव कंपार्टमेंट होता है उसमें से डॉक्यूमेंट्स निकालता है, उसे फिर उसका नाम और पता पता चल जाता है। नाचो फिर ये डील कंप्लीट कर कर वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें सॉल दिखाया गया है। वो एक स्विमिंग पूल में होता है और मज़े कर रहा होता है। वहाँ फिर किम आती है। किम उसे बोलती है कि तुम मुझे एक्सप्लेन करो कि तुमने इतनी अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी क्यों छोड़ दी। वहाँ एक वेटर आता है और सॉल को मिस्टर कैमसन बोलता है, यानी कि सॉल दूसरा नाम यूज़ कर रहा है, दूसरे के नेम पर ये बिलिंग वो करने वाला होता है, या अभी वो फ्री में मज़े कर रहा होता है। सॉल किम को बोलता है कि मेरे साथ पूल में आ जाओ, फिर मैं तुम्हें बताऊंगा कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ। किम उसे बोलती है कि मैं यहाँ सिर्फ दस मिनट रहने वाली हूँ, मैं बाहर में जा रही हूँ और तुम्हें अगर आना है तो तुम आ जाओ। फिर सॉल उसके पास आ जाता है और फिर अल्कोहल ऑर्डर करता है। वो उस मेन्यू में एक टकीला देखता है जो फिफ्टी डॉलर्स का एक शॉट होता है। वेटर से पूछता है कि क्या ये एक जोक है? वेटर बोलता है कि एक्चुअल में अवेलेबल है। उस टकीला का नाम ज़फ़ेरो अने होता है। फिर सॉल बोलता है कि वो दो शॉट्स तुम लेकर आओ और रूम पर ये बिल कर दो। पर किम उसे रोक लेती है। किम बोलती है कि हम दूसरा कुछ लेंगे। दूसरी ड्रिंक्स वो ऑर्डर करती है और वो पे करने वाली होती है। फिर सॉल उसे समझाता है कि चक ने मुझे यहाँ लाया था, मैं जो जॉब कर रहा हूँ इसमें इतना इंटरेस्टेड भी नहीं हूँ। मुझे जो चीज़ें अच्छी लगती है, लोगों को परसुएट करना, लोगों को समझाना, वो मैं किसी और चीज़ में भी कर सकता हूँ, इसलिए मुझे लॉयर ही रहना है, ये मुझे कंफर्टेबल नहीं लगता। कि मुझसे बोलती है तुमने इसमें बहुत मेहनत की है, इतने सारे साल तुमने इसमें स्पेंड किए हैं, क्या तुम अब इसे ऐसे ही जाने दोगे? जो एंट्रेंस एग्ज़ाम तुमने दी थी उसके लिए भी तुम्हें बहुत मेहनत करनी पड़ी थी। सॉल बोलता है कि मैंने पहले मेहनत की है इसलिए मुझे लाइफ पर मेहनत करनी पड़ेगी, ऐसा तो कुछ भी नहीं है ना। वो उसे समझा रहा होता है कि उसे क्या अच्छा लगता है। फिर उसे एक स्टॉक ब्रोकर दिख जाता है। ये जो स्टॉक ब्रोकर है ये हमें breaking bad में भी दिखाया गया है। वॉल्टर अपनी ट्रीटमेंट के लिए जब पैसे जमा करने जा रहा होता है तब उसका पार्किंग स्पॉट ये ले लेता है और एक लड़की के प्रति वो बहुत ही डिसरिस्पेक्ट दिखाता है। जब नेक्स्ट टाइम वॉल्टर इससे मिलता है तब उसकी वो गाड़ी ही जला देता है, उसका वो सपोर्ट कर देता है। ये वही स्टॉक ब्रोकर होता है। breaking bad में हमें पता नहीं चला था कि इसका प्रोफेशन क्या है, पर यहाँ हमें पता चल जाता है कि एक स्टॉक ब्रोकर है। फिर सॉल किम को बोलता है कि मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें दिखाता हूँ। फिर उसके पास जाकर सॉल उसे बोलता है कि मैं तुम्हारी बातें सुन रहा था, मुझे लगता है कि तुम स्टॉक ब्रोकर हो। वो बोलता है कि हाँ, मुझे तुम्हें एक क्वेश्चन पूछना है। सॉल बोलता है कि अभी अभी हमारे एक अंकल मर गए हैं, उन्होंने बहुत सारे पैसे हमारे लिए छोड़े हैं, तुम हमें ये इन्वेस्ट करना है। फिर वो उसे सवाल पूछता है कि शेयर मार्केट में इन्वेस्टिंग करने के लिए कुछ लिमिट भी होती है या नहीं। वो उसे बोलता है कि कोई भी लिमिट नहीं होती। सॉल किम को एज अ सिस्टर इंट्रोड्यूस कराता है। वो किम को बोलता है कि अब हम सारे पैसे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। फिर वो स्टॉक ब्रोकर उसे सलाह देता है कि तुम ये सब इन्वेस्ट करोगे पर तुम्हें डाइवर्सिफाई करना चाहिए, यानी कि अलग अलग जगह तुम्हें ये इन्वेस्ट करने हैं। यानी अगर तुम्हें प्रॉफिट नहीं हुआ तो तुम लॉस में नहीं जाओगे। अलग अलग जगह से तुम्हें कहाँ ना कहीं प्रॉफिट तो हो ही जाएगा। सॉल फिर इंटरेस्टेड हो जाता है तो स्टॉक ब्रोकर बोलता है कि मुझे सिर्फ थोड़ा सा टाइम दो, मैं तुम्हें सब बता सकता हूँ। सॉल उसे बोलता है कि मैं ऑनलाइन इन्वेस्ट करना चाहता था, पर वो स्टॉक ब्रोकर उसे कन्विंस कर देता है कि तुम्हें मुझसे ही इन्वेस्ट करवाना चाहिए। सॉल और किम उसे स्टोरी बताते हैं कि हम दोनों डच हैं, पर हम अफ्रीका में थे। ऐसी वो सब फर्जी स्टोरी उसे बता रहे होते हैं। फिर वह वेटर आता है। फिर सॉल और किम हमें उस वेटर को उसी टकीला का ऑर्डर देते हुए दिखते हैं। ये जो टकीला होती है ये हमें पहले भी breaking bad में दिखी है। गस जब डॉन इलाडियो को पॉइजन देकर मारता है तो यही टकीला उसे उसने गिफ्ट की होती है। इसी टकीला से वो उसे देर दे के मार रहा होता है। यही टकीला इस सीन में हमें फिर से दिखती है। फिर रात हो जाती है और वो पूरी बॉटल ख़त्म कर देते हैं। वो वहाँ से निकल जाते हैं और वो स्टॉक ब्रोकर उसका बिल लेता है। वो जब बिल देखता है वो हैरान हो जाता है। यानी कि स्टॉक ब्रोकर के साथ दो बार हमने मैस हुए होते दिखती है। वॉल्टर ने भी इसकी गाड़ी उड़ा दी है और सॉल ने भी इसके साथ स्कैम किया है। किम और दोनों एक कर कर बहुत ही खुश हो जाते हैं, वो बहुत ही हंसते हैं। और फिर हमें दिखते हैं कि किम और सॉल ने पूरी नाइट एक साथ स्पेंड की है। सुबह होती है तो सॉल उसे बोलता है कि अगर हम ये रोज़ कर सके तो कितना अच्छा होगा। किम बोलती है कि हम ये रोज़ नहीं कर सकते। सॉल बोलता है कि मैं जानता हूँ कि हम ये रोज़ नहीं कर सकते, पर जस्ट एक थॉट कितना अच्छा हो सकता है। फिर नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि जो माइक का एम्प्लॉयर होता है उसके घर में चोरी हुई होती है। पुलिस को कॉल करता है और बोलता है कि मेरा जो बेसबॉल कलेक्शन था वो पूरा चोरी हो गया है। पुलिस सब देखती है और पुलिस को उस पर ज़्यादा बिलीव नहीं हो रहा होता, क्योंकि हाउस में क्योंकि हाउस में टीवी भी होता है, कंप्यूटर भी होता है, बहुत सारी चीज़ें इंटैक्ट होती है, सिर्फ बेसबॉल कार्ड्स मिसिंग होते हैं। ये इतना पॉसिबल नहीं हो सकता, ऐसा पुलिस को लगता है। माइक का एम्प्लॉयर उन्हें बोलता है कि मेरे पास जो बेसबॉल के कार्ड्स का कलेक्शन था उस कार्ड्स के लिए मेरे पास इनवॉइस भी है, वो मैं तुम्हें दिखा सकता हूँ। जब वो उस इनवॉइस को प्रिंट करने के लिए अंदर जाता है तो पुलिस एक काउच दिखती है। उस काउच को हाथ भी नहीं लगाया होता, तो वो फिर उस काउच को खिसकाते हैं और वहाँ देखते हैं तो वहाँ एक हाइडिंग प्लेस होता है। फिर पुलिस वहाँ से चली जाती है। सॉल हमें नेक्स्ट दिन फिर से पूल में दिखाया गया है। ये एक नया होटल होता है। वहाँ फिर से उसे एक अमीर आदमी दिखता है। वो वो अब उसको फंसाने वाला होता है, पर उसको किम के साथ उसे फंसाना होता है। वो किम को कॉल करता है, पर किम का फ़ोन डायरेक्टली वॉइस मैसेज पर जाता है। फिर वो अपना माइंड चेंज कर लेता है। न्यू फर्म में जॉब मिलने वाला होता है, उसका नाम होता है Davis & Main. तो वहाँ वो कॉल करता है और उसके बॉस से फिर से वो एक मीटिंग अरेंज करवाता है। उसे फिर वहाँ जॉब मिल जाता है और वो अपने न्यू ऑफिस में चला जाता है। उसे एक सेपरेट असिस्टेंट मिलता है और वो असिस्टेंट उसे पूछता है कि अगर तुम्हें कुछ भी लगे तो मैं तुम्हें हेल्प कर सकता हूँ। उसे कंपनी एक नई कार भी दे रही होती है। उसके ऑफिस में पेंटिंग की भी चॉइस उसे ही करनी होती है। और उसे सब कुछ ना बोलता है कि सब कुछ परफेक्ट है। फिर वो डेस्क देखता है, उसे एक स्पेसिफिक कोको बोलो डेस्क चाहिए होता है।
वो बोलने में अच्छा लगता है, इसीलिए सॉल को वो डेस्क चाहिए होता है। उस उस ऑफिस में हमें एक स्विच दिखाया गया है। उस स्विच पर लिखा होता है कि इस स्विच को तुम बंद मत करो, पर सॉल को रहा नहीं जाता और वो उस स्विच को बंद कर देता है। पर फिर वो अपना डिसीजन चेंज करता है और फिर से उस स्विच को ओपन कर देता है। इस सीन से हमें पता चलता है कि सॉल को रूल से प्ले करना अच्छा नहीं लगता। फिर थोड़ी देर के लिए उसने माइंड अपना चेंज कर लिया है और इसलिए ही वो स्विच वो फिर से ऑन कर देता है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।